बहुत ही जबरदस्त न्यूज आ रही है Patel Engineering के बारे में, तो सोचा एक वीडियो और बना दूं, है ना, क्योंकि आप लोग बोल रहे थे पटेल कब चलेगा, क्यों नहीं चल रहा है, फंस गया छप्पन रुपए के आसपास में आके, ये क्या हो रहा है। अगर आपको ट्रेंड ट्रेडिंग कैलकुलेटर यूज करना आता है और आपके पास में एक्सेस है तो आप लकी हैं, आपको पहले से पता होगा स्टॉक कहां से कहां जाएगा। ये एडवांस प्रेडिक्शन आप कर सकते हैं उसके बहाने से। क्यों? क्योंकि ये स्टॉक मार्केट नंबर गेम है, बार बार आपको समझाता आया हूं। Patel Engineering की इस Breaking News को डिस्कस करने से पहले कि इसका इंपैक्ट क्या होगा, दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि कोई भी कंटेंट आपसे मिस ना हो। और यहाँ पे डिटेल एनालिसिस करने वाले Patel Engineering का फिर से कि ये कंपनी एक समय पे नौ सौ रुपए के ऊपर में ट्रेड किया करती थी और आज ये पचास रुपए के आसपास में है। अट्ठारह रुपए से पोजीशंस में हम भी बैठे हुए हैं इसके अंदर में, हमारी भी कुछ पोजीशंस इसके अंदर में है। इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि मैं चाहता हूं कि आप खरीदें, आपकी मर्जी है, लेना है लीजिए, नहीं लेना छोड़ दीजिए। Real Scalper Vipul चैनल के ऊपर में यहाँ पे Patel Engineering को हमने पहले भी बहुत बार कवर किया है। जैसे आप चैनल के ऊपर जाएंगे, पटेल डालेंगे तो यहाँ पे मैंने पहले भी आपको कहा था ten reasons to invest in Patel Engineering, वहां भी कहा था लेना है तो लीजिए वरना छोड़ दीजिए। इतनी सारी कंपनीज है, हो सकता है आपको कोई और पसंद आए। यहाँ पे क्या क्या हो सकता है इसके बारे में Time टू Time पटेल के बारे में डिस्कशंस करता रहा हूं, तो आज की बात नहीं है, कोई ये ना कहे कि आज बढ़ने के बाद बता रहा है, पचास हो गया तो बता रहा है, अठारह पे क्यों नहीं बताया। तब से ही लगा हुआ हूं इस स्टॉक के ऊपर में, क्योंकि जो स्टॉक मुझे अच्छा लगता है, जिसकी स्टोरी अच्छी लगती है, वो आपसे शेयर करता हूँ। हाल फिलहाल में एक टाइप हुआ था आरवीएनएल के साथ में। अब यहाँ पे एक और रेलवे की मल्टी बैगर कंपनी, दिग्गज कंपनी इरकॉन इंटरनेशनल के साथ में टाइप होता हुआ दिखाई दे रहा है Patel Engineering का। Patel Engineering एक्चुअली कंपनी करती क्या है? ये एक हाइड्रो पावर की कंपनी है, ये टनल बनाने की एक्सपर्टीज है, ये इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी है और ये बहुत कुछ वो काम करती है, इरिगेशन का काम करती है। और आने वाले Time पे हाइड्रो पावर का बहुत बड़ा गेम होने वाला है, जहां पे पटेल बहुत ही बड़े काम कर सकती है। और क्योंकि रेलवेज में आरवीएनएल के साथ टाइप हो रहा है, अब इरकॉन के साथ टाइप हो रहा है, तो कहीं ना कहीं ये कंपनी क्योंकि टनलिंग में है और टनलिंग करना, जो हम पहाड़ों में टनलिंग करते हैं वो एक टीडीएस टास्क होता है, तो अगर वहां पे टनलिंग की जा रही है और इरकॉन आरवीएनएल के साथ टाइप हो रहा है, इसका मतलब ये है कि पहाड़ों में ट्रेन चलाने की तैयारी है और उसकी जिम्मेदारी Patel Engineering को मिलने वाली है। तो क्या Patel Engineering वाकई एक मल्टीबैगर हो सकता है? जी हाँ, हो सकता है, क्योंकि समय रहते अगर हम ऐसी चीजों को निवेश करें, स्टडी करें, तो वही हम मल्टीबैगर रिटर्न्स पा सकते हैं। बट हाँ, ऐसे स्टॉक में रिस्की भी हो सकता है कि अगर आपकी एक न्यूज खराब हो जाए या उल्टी पड़ जाए तो खराब हो सकता है। तो यहाँ पे आपको अपनी इन्वेस्टमेंट जो करनी है, अपने रिस्क कैपिटल को फाइंड आउट करते हुए इन्वेस्ट कीजिएगा। स्मॉल कैप कंपनीज बहुत मल्टीबैगर रिटर्न देती हैं, पर स्मॉल कैप कंपनीज खराब भी हो सकती है। बट ये कंपनी एक समय पे बहुत दिग्गज कंपनी थी। इसके चार्ट को आप देखने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे आप पाएंगे कि ये समय एक समय पे ये स्टॉक देखिए, ये स्टॉक एक समय पे नाइन हंड्रेड रुपीज के आसपास में ट्रेड किया करता था, नौ सौ रुपए, नाइन फिफ्टी के आसपास। उसके बाद में इसकी ऐसी गत बनी है, गिरते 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 तेईस रुपए के आसपास में, और उससे भी नीचे चला गया था, उसके भी नीचे। उसके बाद में दिग्गज इन्वेस्टर, दिग्गज इन्वेस्टर जो आज के डेट में बहुत फेमस है, आप सब जानते हैं, विजय केडिया जी।
उनकी इसमें बहुत बड़ी इक्विटी है। उन्होंने यहाँ पे एक करोड़ बीस लाख शेयर के आसपास में इसमें ले रखे हैं, पहले भी मैंने वीडियोस में कवर किया है। तो मंथली चार्ट के ऊपर में यहाँ पे छोटी सी एक कंसोलिडेशन दिखाई दे रही है, छोटा सा एक कप फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा एक राउंडिंग बॉटम फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे इसके जो टारगेट्स बन जाते हैं, कहीं ना कहीं जो टारगेट्स है वो घूम फिर के एग्रेसिव टारगेट्स सौ डेढ़ सौ रुपए तक के भी आ सकते हैं और उसके ऊपर भी ये स्टॉक जा सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। बट सब चीज़ें समय रहते होंगी। अगर आपको लगता है पचास का पटेल आज खरीद लीजिए, कल ही पाँच सौ हो जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता है। समय रहते कुछ भी संभव है, ये ध्यान रखिएगा। इसका चीरफाड़ एनालिसिस करते हैं, कंपनी एग्जैक्टली कर करिए फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड करोड़ की कंपनी फिफ्टी फाइव रुपीज के आसपास में स्टॉक अटका हुआ है। फ्री कैश फ्लो थ्री इयर्स का फोर्टीन हंड्रेड फोर्टी सिक्स करोड़ का, ये बहुत ही अमेजिंग है। प्लेज परसेंटेज 88.7% है, पर जिस कंपनी के पास में ऑर्डर बुक्स भरनी शुरू हो जाए, जिस कंपनी के टाइप्स इरकॉन और आरवीएन जैसी कंपनी के साथ में एमओयू साइन हो जाए, ऐसी कंपनी के लिए ये प्लेज को रिलीज कराना कोई बड़ी चीज़ नहीं रह जाती है, क्योंकि जब धंधा आएगा तो रिटर्न्स आनी ही आनी है। और कंपनी की जो ऑर्डर बुक है बहुत ही ज़्यादा शानदार है। मैंने सब कुछ आपको इस चैनल में इन सभी वीडियोस में कवर किया है, तो जाके ज़रूर देखिएगा। इसकी ऑर्डर बुक वगैरह सब यहाँ मैंने दी है, इस वीडियो ज़रूर देखिएगा, है ना। तो यहाँ पे अब असली गेम हो क्या रहा है, इस कंपनी की जो सेल्स है वो बढ़ रही है, कंपनी के प्रॉफिट्स वो बढ़ रही है, कंपनी प्रॉफिटेबल है, year on year quarter on quarter company अच्छा परफॉर्म करती आ रही है। ईपीएस भी पॉजिटिव है, 3.6 के आसपास का ईपीएस है ट्रेलिंग 12 मंथ्स का, उससे पहले 3.75, मतलब ये कंपनी कमाल कर रही है। कंपनी की जो रिवेन्यूज है 100 करोड़ से ऊपर से आ रहा है, तीन सौ, तीन सौ करोड़ के प्रॉफिट कर रही है। ऐसी कंपनी जो 15% के मार्जिन पे काम कर रही है, कंपनी को पोर्टफोलियो में रखने में हिचकिचाहट नहीं होनी चाहिए। फिर भी कहूंगा फाइनल कॉल आपकी है। तो यहाँ पे अब असली खेल देखते हैं चार्ट के ऊपर में। चार्ट से पहले हम चलते हैं हमारे ट्रेंड ट्रेडिंग कैलकुलेटर के ऊपर में, और आप देखेंगे जितने भी स्टॉक्स 56 रुपीस की रेंज के हैं वो सब आपको अटके हुए दिखाई देंगे 56 रुपीस के आसपास में। ये ट्रेंड ट्रेडिंग कैलकुलेटर की पावर है, एडवांस प्रिडिक्शन है, कैलकुलेशन है, क्योंकि मैं बाजार को हमेशा से कहता हूँ stock market is just a pure number game. अगर ये नंबर गेम समझ में आ गया, आप जितने मर्जी इंडिकेटर लगा लीजिए, जितनी मर्जी आप स्टडी कर लीजिए, आई कैन चैलेंज, मैं चैलेंज कर सकता हूँ, मैं आपको प्रूव कर सकता हूँ ऑफ एंड ऑन कि हर स्टॉक इससे बाहर नहीं जाएगा। जो भी कैलकुलेशंस हम यहाँ डिस्कस करते हैं, आपकी जितनी भी अच्छी एनालिसिस हो, जितनी भी माइक्रो एंड मैक्रो एनालिसिस हो, वो सब इससे कॉम्प्लीमेंट होती हुई दिखाई देगी, मैं आपको प्रॉमिस कर सकता हूँ। और ये ट्रेंड ट्रेडिंग कैलकुलेटर आने वाली क्लास में जितने भी हमारे स्टूडेंट्स हैं सबको फ्री मिल रहा है। हैदराबाद वालों को सबको फ्री मिला, दिल्ली वालों को फ्री मिला। अब बारी है अहमदाबाद, कोलकाता, लखनऊ। लखनऊ वाले शायद इंटरेस्टेड नहीं लग रहे, लखनऊ वालों से ज़्यादा कॉल आ नहीं रही है। मैसेज बहुत किया सर यूपी आई है, सर यूपी आई है, बट पता नहीं लखनऊ वाले क्यों इंटरेस्टेड नहीं करे। अहमदाबाद में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है, मुंबई में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है, कोलकाता और अभी लखनऊ में थोड़ा पीछे चल रहा है। अगर आप सीखने में इंटरेस्टेड हैं तो Wealth Creation Master Class हमारी होने वाली है और सभी की इन्फॉर्मेशन आप हमारी वीडियो पे दिए गए नंबर पे कॉन्टैक्ट करके ले सकते हैं, क्या पढ़ाया जाएगा क्या नहीं पढ़ाया जाएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो, आपको लगता है आप अफोर्ड कर सकते हैं, to join the classes. Otherwise PTC कहता भैया 56 का बेस बन रहा है, ये पूरा बेस फॉर्मेशन है, 56 से लेके 49, 42 के आसपास में पूरा बेस फॉर्मेशन है। ये एक रेंज होती है। बड़े इन्वेस्टर्स जब कोई चीज को लेके जाते हैं, एक्युमुलेट करते हैं, ये एक्युमुलेशन रेंज है। एक्युमुलेशन होने के बाद में जब स्टॉक 64 के ऊपर ब्रेकआउट करेगा फिर आपके हाथ में नहीं आएगा। पहले भी गिरा कहां से, 81 से, एग्जैक्टली 81 से गिरा है, 56 के आसपास आ गया। हर प्राइस आपको यहीं दिखाई देगा चार्ट के ऊपर। तो मेरे हिसाब से मैं तो एक्युमुलेट कर रहा हूं, मैं एक्युमुलेशन सोच भी रहा हूं। और यहाँ पे मुझे जो बायर शिकारी यहाँ दिखाई दिए, हालांकि ये थोड़ी सी सेलिंग देखने को मिली है इनकी जब सीईओ एक्सपायर हुए थे, तो मिसेस पटेल अब इस कंपनी को संभाल रही हैं। मिसेस पटेल काफी अच्छा परफॉर्म कर सकती हैं क्योंकि इतने अच्छे टाइप्स होना ये बड़ी Breaking News है। और मेरे हिसाब से यहाँ पे कुछ न कुछ अच्छा फॉर्मेशन हो रहा है। और विजय केडिया जी जैसे अगर दिग्गज इन्वेस्टर इस कंपनी में निवेशित हैं तो शायद वो बहुत दूर की सोच रहे हैं। 15 से 18 रुपए के आसपास में उनकी इन्वेस्टमेंट है, अभी भी वो होल्ड करके रखे हैं, उन्होंने माल बेचा नहीं है। तो क्या ऐसे इन्वेस्टर्स जो सोचते हैं, क्या हम और आप सोच पाते हैं? हाल फिलहाल में आशीष कचोलिया ने इन्वेस्टमेंट की है ज्योति स्ट्रक्चर के ऊपर में, उसका वीडियो भी हम चैनल पे डाल चुके हैं, आप जाके देखेंगे ज्योति स्ट्रक्चर का वीडियो हमारे दूसरे चैनल के ऊपर में जाके देखिएगा कि क्या हमें इसमें इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। पटेल में आप करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं, आपने कर रखी है, किस भाव पे लेके फंसे हुए हैं, अगर आप 80 के आसपास में अटके हुए हैं, अब क्या कर रहा है आपका मन, आपको निकलने का मन कर रहा है या और लेने का मन कर रहा है, प्लीज जरूर बताइएगा ताकि मैं भी समझ सकूं कि मेरी जनता, मेरी ऑडियंस क्या चाहती है पटेल के साथ। I hope this news would be of some use to you and thanks for watching this video. Take care, bye bye, keep learning, जय हिंद।